जिस रेट में आप Haryana से खरीदोगे उससे भी ज़्यादा वाजिब रेट में आपको सोलापुरी मिल जाएगी।
सोलापुर ही मिल जाएंगी।
जो भी कोई जुड़ेगा वो ऐसे ही चलेगा हमारे साथ।
ऐसे ही चलेगा, ठीक।
हाँ क्योंकि शिकायत का मौका किसी प्रकार का हम नहीं देंगे।
नहीं देंगे। दूध वगैरह जितना बताते हो सारा साफ साफ।
जितना बताते हैं उससे ज़्यादा निकालता आगे जाएगी। जो भी पार्टी हमसे माल ले गई है, किसी का भी मेरे से कॉन्टैक्ट नंबर ले गए उससे पता कर सकते हो आप, भाई जोगिंदर भाई साहब से भैंस ली है, उसका क्या रिजल्ट रहा है, क्या इनकी सर्विस रही है भैंसों की।
ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ जी, बिल्कुल। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Viraj dairy and farming में। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। तो काफ़ी लंबा सफ़र तय करके काफ़ी जानी मानी जगह पे आए हैं। जिला Hisar का गांव है Mingni-Khera और MahimaDairyFarm पे पहुंचे हैं। इनके ओनर हैं जोगिंदर भाई। आप यहाँ पे देखें, हर तरह हर बार की तरह जो अब की बार भी है, दस भैंसों का जो लोड है जा रहा है महाराष्ट्र के सोलापुर के लिए। और सोलापुर में ले जाने वाले एक ही लोकप्रिय चेहरे हैं इनके डेयरी फार्म से, गणेश भाई। पुट्ठे वाली जो भैंसें हैं वो दिखा दिलाते हैं और कहीं ना कहीं जो वाजिब दाम है उसमें आपको ये पशुधन है देखने को मिलेगा। सिलेक्शन आप भाई का देख सकते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त जो लान पान का, पीठ पुट्ठे का, अडर की क्वालिटी का जो पशुधन है वो दिखा रहे हैं। अडर आप देखें, काफ़ी बेहतरीन हाइट लेंथ से लेकर के हर तरीके से जो बेजोड़ पशुधन है वो लेकर के आए हैं। और वीडियो है ग्यारह सितंबर को शाम के समय करीब करीब साढ़े तीन बजे जो कवर है मैं कर रहा हूं। तो सीधा लेकर के चलते हैं जोगिंदर भाई के पास, जानेंगे डिटेल्स। नमस्कार जोगिंदर भाई।
नमस्कार भाई साहब, आपको भी और देखने वाले दर्शकों को भी नमस्कार।
जी जी, कैसे हो सर आप?
बस बढ़िया भाई साहब, आपकी मेहर है।
नहीं, हमारी तो नहीं है सर, आपकी मेहनत है ये।
नहीं, कहीं ना कहीं तो देखो हर किसी का है और बहुत बढ़िया सेवा मिल रही है महाराष्ट्र वाले भाइयों से भी, कोई दिक्कत नहीं।
<laughs> जी जी, हाँ हाँ, ठीक है ठीक है। तो आज कितनी भैंसें भेज रहे हो?
आज दस भैंसे भेज रहे हैं भाई साहब।
दस भैंसें जाएंगी, ठीक है।
रेट तो अभी की बार भी नहीं बताएंगे।
हाँ,
हाँ, जिस भाई को खरीदनी है वो वहाँ जाने के बाद अपने आप पता लग जाएगा हमारा रेट क्या है।
अच्छा, गणेश भाई अपने आप बता दें, ठीक है।
गणेश भाई अपने आप बता देंगे। हाँ, क्योंकि जो जिस रेट में आप Haryana से खरीदोगे उससे भी ज़्यादा वाजिब रेट में आपको सोलापुरी मिल जाएगी।
सोलापुर ही मिल जाएंगी। तो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस हैं और काफ़ी जो बीच का लफड़ा है वो सारा ऑलमोस्ट खत्म हो जाए, है ना?
हाँ सब खत्म हो जाएगा।
ठीक है, आप नज़दीक से देखिए, पशुधन ले सकते हैं गणेश भाई के यहाँ से। तो आज दस में से भेज रहे हो उनके पास?
हाँ और हम एक हमारे ग्राहक के लिए मैसेज भी छोड़ना चाहते हैं भाई, कोई भी ग्राहक मेरा पर्सनल ग्राहक हो जाए, पहले Mingni-Khera में आगे एंट्री करने से पहले दस बंदों से पूछे भाई हमें कौन सी डेयरी से भैंस लेनी चाहिए, कौन सा डेयरी फार्म आपको बढ़िया रेट में भैंस देगा।
जी। हम्म। ठीक है। हाँ हाँ। ठीक ठीक है।
अगर दस में से आठ बंदे आपको ये बोले ना भाई MahimaDairyFarm से ही ले, वही बढ़िया रहेगा, तो आप ले मेरे से, नहीं तो आप और कहीं से ले मेरे से।
हाँ। हाँ। और कहीं से लो। तो किसी तरह का कोई दबाव, कोई प्रेशर नहीं।
कोई दबाव नहीं भाई साहब, फुल।
ठीक है।
और मैं तो मेरे गांव वालों को भी धन्यवाद देना चाहता हूं जो इतने बढ़िया तरीके से सहायता कर रहे हैं।
हम्म। जी।
मैं बहुत बढ़िया।
जी।
खून पी लिया इस भैंस ने, एक साल हो गई ब्याई ने, इब तक नया दूध होके नहीं दे रही।
आए अपनी तड़के तड़के क्यों सो मोरी है।
बाबू छो मैं क्या हो रही हूँ, आपने भी तो बेरा है।
के बात होगी ताऊ मेरे संगे?
बताऊं जी, इस भैंस ने खून पी लिया, एक साल हो गया नए दूध नहीं होती।
इसकी दवाई तो मैं बता दूं, ईब लाया ले ताऊ मेरे संगे, यो न्यूट्री डाइट खवा और फिर नए दूध ना हो तो मन्ना बता।
बता भाई।
आप भी अपनी गाय भैंस को न्यूट्री डाइट खिलाएं और हर साल एक बच्चा पाएं।
ठीक है। तो सिलेक्शन देखें, वकील साहब आप ही बताओगे?
हाँ जी, हाँ जी सर।
ठीक है, यहाँ से शुरू करेंगे सारी, बताएं एक बार।
हाँ एक नंबर से सोलापुर जाएगी सर।
नहीं, सोलापुर जाएगी। ब्यात कौन सा है, दूध कितना?
ब्याह दूसरे बार की है जी, अभी इसमें बारह तेरह किलो दूध तैयार है।
दूसरे बार की। अच्छा ठीक है। सेकेंड लैक्टेशन में पशुधन देखें, 12 से 13 लीटर जो दूध है हाल फिलहाल में तैयार, और पशुधन आप देख सकते हैं। तो इधर लेकर के जाएं छोटे भाई, ये देख सकते हैं शक्ल सूरत से लेकर के जो चेहरा मोरा है वो, और महाराष्ट्र के सोलापुर के लिए जो पशुधन है वो भेज रहे हैं। काफी अच्छा पशुधन। नीचे बच्चा क्या है इसके?
कटरी है नीचे।
कटड़ी। ठीक है, अगले पशुधन पे आएंगे, बताएं सर, बताओ क्या कुछ डिटेल।
ये दूसरे बार की बच्चा दिया है।
दूसरे बार की, ठीक है।
हाँ, बारह बारह किलो दूध अभी इसमें तैयार है।
12 किलो दूध। कितने दिन का ब्याह हो गया?
ब्याह हो गया जी छः छः सात दिन का है।
6 से 7 दिन का।
हाँ,
ठीक है, खोले घुमाए चलाए। नीचे बच्चा
बच्चा इसके नीचे कटरी कटरी है, इसके नीचे कटरी है।
कटड़ी है। ठीक है। सेकेंड लैक्टेशन में पशुधन देखे, 12 लीटर जो दूध है हाल फिलहाल में मौके पे तैयार, और शो क्वालिटी का चेहरा मोरा, न सिर्फ चेहरा मोरा बल्कि जो ऑर्डर की क्वालिटी है वो देखें जी, काफ़ी बेहतरीन जो थन पासे हैं उनके साथ में काफ़ी लाजवाब जो पशुधन है वो ये देखें, किसी तरह की कोई गुंजाइश नहीं है माइनस पॉइंट की। और जेड ब्लैक टेल के साथ काफ़ी भारी भरकम ऑर्डर में जो पशुधन है, सेकंड टाइमर झोटी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। बात करूं मैं टिट स्पेसिंग की, जबरदस्त जो टिट स्पेसिंग है शायद ही किसी किसी पशुधन में मिलेगी। एक छोटा सा थन है, वकील साहब साइड में है, तो दूध वगैरह बंद है।
हाँ हाँ है, थोड़ा सा बच्ची चालू नहीं है, बंद है जी, बंद है अभी।
ठीक है, एक और बिगेस्ट अडर बफलो तीसरी बार।
तीसरे बार बच्चा दिया है जी, तेरह चौदह लीटर भी दूध तैयार है, दस दिन हो गया बच्चा देके आज।
ठीक है, खोलने घुमाए चलाए।
तेरह से चौदह लीटर दूध का पशुधन थर्ड लैक्टेशन में देखें और जबरदस्त जो बिगेस्ट अडर बफलो है वो इस तरह की होती हैं जी। देखें पशुधन आप देखें जी, थर्ड लैक्टेशन में काफी शानदार। और अडर की जब क्वालिटी अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये अडर देखें, काफी बेहतरीन जो लेवा है वो इस पशुधन के नीचे आपको देखने को मिल रहा है। तीसरे ब्यांत में काफी शानदार जो पशुधन है वो शाम के समय करीब करीब साढ़े तीन बजे के करीबन जो वीडियो है मैं कवर कर रहा हूं और काफी बेहतरीन जो सिलेक्शन है वो भाइयों का आज भी यहाँ पे देखने को मिला। अगले पशुधन पे आएंगे वकील साहब, बताएं।
ये तीसरे बार बच्चा दिया है जी, तीसरे बार।
ठीक है, ठीक है जी।
इसमें बारह लीटर अभी दूध तैयार है जी।
बारह लीटर दूध मौके पे तैयार, तीसरी बार जो बच्चा है उसको जन्म दिया, ये देख सकते हैं। हाइट लेंथ है, पीठ पुट्ठा है, काफी बेहतरीन। अडर देखें, जबरदस्त जो अडर क्वालिटी है उसमें एक माइनस पॉइंट है तो सींगों का, क्योंकि सींग थोड़े से यहाँ पे खुले हुए। बाकी पशुधन आप देख सकते हैं जी, किसी तरह की कोई गुंजाइश नहीं, काफी जबरदस्त जो पशुधन है वो। अगले पे आएंगे, बताएं वकील साहब।
हाँ जी, दूसरे बार बच्चा दिया है जी।
ठीक है,
इसमें भी बारह तेरह लीटर अभी दूध तैयार है जी।
बारह तेरह लीटर दूध, ठीक है।
पाँच छः दिन हो गया बच्चा देके आज।
सेकेंड लैक्टेशन में बारह से तेरह लीटर जो दूध है उसका पशुधन, और पूरा जो जेट ब्लैक टेल में है वो आप देखें यहाँ पे काफी बेहतरीन जो चेहरा मोरा है वो देखें, शानदार जो पशुधन है वो, और काफी वाजिब दाम में कहीं ना कहीं जो हमारे सोलापुर के जो ग्राहक हैं उनको देते हैं। ये देखें जी, किसी तरह की कोई गुंजाइश नहीं है पशुधन में। और जितनी भी भैंसें आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, न सिर्फ भैंसें बल्कि एक उन्नत क्वालिटी का जो बुल है वो भी लेकर के आए हैं वीडियो में, वो भी दिखाएंगे। तो वकील साहब अगले पशुधन पे आएंगे, बताएं।
ये दूसरे बार बच्चा दिया संदीप भाई, इसमें अभी बारह तेरह लीटर दूध तैयार है।
ठीक है, बारह से तेरह लीटर दूध मौके पे तैयार, सेकंड लैक्टेशन में एक और पशुधन है वो देखें। ये भी एक जबरदस्त जो हाइट लेंथ है उसमें और चेहरा मोरा है पशुधन का वो देख सकते हैं जी। तो काफी लाजवाब पशुधन है। सेकंड टाइमर और सींग आप तो जरूर देखें, यहाँ पे थोड़े से खुले हुए मैं कहूंगा। बाकी पीठ पुट्ठा है वो देखें, नीचे जो अडर की क्वालिटी है, पैरों के बीच का जो टाइट अडर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगले पशुधन की बताएं वकील साहब, बताओ।
ये दूसरे बार बच्चा दिया सर, दूसरी बार।
दूसरी बार, ठीक है, ठीक है,
इसमें भी बारह तेरह लीटर अभी दूध तैयार है, तेरह लीटर तैयार है।
बारह से तेरह लीटर दूध, ठीक है।
अभी सात सात आठ दिन का बच्चा दे के हो गया है।
सात से आठ दिन की ब्याई हुई में तेरह, बारह से तेरह लीटर जो दूध है वो तैयार बता रहे हैं। सेकंड लैक्टेशन का जो पशुधन है वो देखें, और हाइट लेंथ, पीठ पुट्ठा है, जो चेहरा मोरा है, अडर की क्वालिटी है वो देखें। तो शाम को किस टाइम दूध निकालते हो?
शाम को जो पाँच बजे।
पाँच बजे। तो अभी डेढ़ घंटा और भी बचता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आ, एक और पशुधन है, बताएं सर।
बताओ।
ये चिक से अभी खाली हुई है, कल बच्चा दिया,
बोले से इसको खाली कर दिया गया है, कल ही बच्चे को जन्म दिया। ठीक है, ब्यात कौन सा है?
चिक में ही है। ये बयान दूसरे बार का है जी।
ठीक है, सेकेंड लैक्टेशन में पशुधन देखें, कल ही बच्चे को जन्म दिया। चिक लोकल लैंग्वेज में जिसको हम बोला बोलते हैं, उससे इसको खाली कर रखा है। और पशुधन आप देख सकते हैं जी, हाइट लेंथ पीठ पुट्ठा हर तरीके से बेजोड़ पशुधन है। ठीक है भाई, ले आओ। जबरदस्त अडर क्वालिटी के साथ काफ़ी शानदार जो भैंसें हैं वो यहाँ से जा रही हैं महाराष्ट्र के लिए। और महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा भैंसें भेजने वाला Hisar जिले का गांव Mingni-Khera से एकमात्र डेयरी फार्म मैं कहूँगा, क्योंकि जितनी भी लोड की वीडियोस बनाई हैं ऑलमोस्ट जो है सोलापुर के मिले हैं। बताएं सर अगले पशुधन की।
ये तीसरे बार बच्चा दिया है जी।
ठीक है,
अभी ग्यारह बारह लीटर अभी दूध तैयार है जी।
11 से 12 लीटर दूध तैयार, तीसरी बार बच्चे को जन्म दिया है। तो 5 से 6 दिन की ब्याई हुई है, 5-6 दिन की।
पाँच छः दिन का ब्याई होगी।
ये देखें जी, शक्ल सूरत से लेकर के हाइट लेंथ पीठ पुट्ठा काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी लाजवाब।
नीचे कटरी है इसका,
और ये देख सकते हैं शानदार अडर क्वालिटी, न सिर्फ अडर क्वालिटी बल्कि लान पान है पशुधन का, कहीं ना कहीं वो देखें, काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी शानदार। अब आते हैं एक बुल पे।
ये बुल भी जाएगी ना
हर बार की तरह एक बुल है, वो फिर यहाँ पे दूसरी बार शायद वीडियो में कवर कर रहे हैं। एक बुल पहले भी देखा था। क्या कुछ डिटेल्स हैं वकील साहब बताएं।
डिटेल जी। अभी तो ये खीरा ही है।
खीरा है, दांत वगैरह नहीं कर रखे, दिखा देगा?
हाँ बिल्कुल नहीं तोड़ा है। हाँ हाँ दिखा दे, खोल के दिखा दे, गज्जी को दिया
दांत दिखाओ, दिखा दो। खीरा जो कटड़ा है वो बता रहे हैं, दांत अभी नहीं कर रखे, एक बार देख लेते हैं।
एक दांत खीरा है जी, दांत
ये देखे जी, बिल्कुल साफ सटीक जानकारी।
ये दो बाईस महीने का बच्चा है जी।
और 22 महीने की जो उम्र है वो, तो माँ का दूध वगैरह क्या कुछ है?
माँ का रिकॉर्ड इसका तेईस लीटर का था जी, तेईस लीटर का।
23 लीटर दूध, ठीक है। ये देखे जी, 22 महीने की उम्र में जबरदस्त हाइट लेंथ जो पीठ पुट्ठा है वो, और प्योर जेड ब्लैक टेल में जो शानदार बुल है। तो जोगिंदर भाई इसको भी गणेश भाई के पास ही भेजो, ठीक है, ले आओ।
हाँ गणेश भाई
ये देखे तो जबरदस्त जो पशुधन है वो, और दूध वगैरह है वो भाई ने आप सब पशुपालक भाइयों के साथ शेयर कर ही दिया है, किसी तरह की कोई गुंजाइश नहीं है। तो जोगिंदर भाई और क्या कुछ कहेंगे?
अपना यही है भाई साहब, जो भाई पुट्ठे पे माल मंगाना चाहे वो हमसे कांटेक्ट कर
बांधेगा ले जा भीतर भीतर ले जा, वही बांधे खान पर।
हम्म,
सकता है। और एक बात और कह रहे हैं, ये तो चलो गणेश भाई है जो हमसे जुड़े हैं, जो भी कोई जुड़ेगा वो ऐसे ही चलेगा हमारे साथ।
बिल्कुल, हम्म, ऐसे ही चलेगा, ठीक है।
हाँ,
तो
क्योंकि शिकायत का मौका किसी प्रकार का हम नहीं देंगे, जितना बताते हैं उससे ज़्यादा निकालता आगे जाके जी।
नहीं देंगे, दूध वगैरह जितना बताते हो सारा साफ सफाई, ठीक है, बहुत बढ़िया।
जो भी पार्टी हमसे माल ले गई है, किसी का भी मेरे से कॉन्टैक्ट नंबर ले गए उससे पता कर सकते हो आप, भाई जोगिंदर भाई साहब से भैंस ली है, उसका क्या रिजल्ट रहा है, क्या इनकी सर्विस रही है भैंसों की।
हाँ जी, बिल्कुल।
हर कोई आपको अपने ग्राहक का नंबर नहीं देगा, मैं दूंगा आपको।
देखिए मैं तो एक ही बात बोलता हूं, अगर शायद खराब पशुधन निकलता तो गणेश भाई इतनी बार पलट पलट करके नहीं आते।
हाँ हाँ सही बात है भाई।
अगर वो यहाँ से लेकर के जाते हैं तो जाते ही जब उनका पशुधन सेल होता है वहां पे तभी दोबारा पलट करके आते हैं, है ना जी।
अभी क्या है, उनका कॉन्टैक्ट नंबर देता हूँ ना मैं वीडियो के अंदर, तो लोगों के फ़ोन भी बहुत ज़्यादा जाते हैं, हम सस्ती दे देंगे, ये कर दें वो कर दें, तो भाई साहब उनको पता है इससे जायज़ कहीं नहीं मिलेगा, इसलिए वो कहीं नहीं जा रहे।
हाँ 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 हाँ, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है।
चलिए सर, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। काफ़ी अच्छा जो पशुधन है हमारे भाई ने वो दिखाया है। तो आज का पशुधन था जिला Hisar का गांव है Mingni-Khera. काफ़ी ज़बरदस्त लान पान का जो पशुधन है वो दिखाया। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। किसी भी तरह के नए लोड के लिए या एक से दो भैंसें खरीदने के लिए जोगिंदर भाई की जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है MahimaDairyFarm और रेगुलरली हमारी स्क्रीन पे चल रही हैं, डायरेक्टली आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े डेयरी फार्म पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान जय किसान।